नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खास पेशकश। आज इस कार्यक्रम में हम आपको ले चलेंगे एक दूसरे ढंग की यात्रा पर, एक ऐसी यात्रा जो समाज के घिनौने चेहरे को हमारे सामने रखती है, कुछ ऐसे सवाल उठाती है जिन पर बहुत बड़े पैमाने पर चुप्पी है। क्या आप जानते हैं इस देश में हर चौथे या पांचवें दिन एक भारतीय नागरिक मारा जाता है, उसकी हत्या होती है और उसकी जिंदगी और मौत दोनों पर चुप्पी बनी रहती है। हम सब जानते हैं कि यह साल आज़ादी का पचहत्तरवां साल है और इसका जश्न हम सब ने देखा है, लेकिन क्या किसी ने चर्चा की कि ठीक इसी साल यानी 2022 में जनवरी से लेकर अगस्त तक इस देश के 55 नागरिकों की हत्या हुई है और ये हत्या एक ही ढंग से, एक ही तरीके से हुई है, लेकिन सरकार चुप, समाज चुप, पुलिस चुप, प्रशासन चुप, अदालतें चुप। क्यों? क्या वजह है इसकी? इसकी वजह सिर्फ एक है, वह है जाति। मारे जाने वाले लोगों की जो हत्या हुई है उन तमाम लोगों की एक बड़ी पहचान है। वे सारे लोग देश के सीवर और सेप्टिक टैंक को साफ करने का काम करते हैं, काम करते थे और इसी दौरान उनकी मौत हुई है। ये मौत साधारण मौत नहीं है, क्योंकि यह प्रशासन द्वारा, सरकार की अनदेखी द्वारा की गई हत्याएं हैं। जो मारे गए लोग वे अधिकांश Dalit हैं। अब देखिए ना, जिस समय विकास का शोर है, अमृतकाल का ढोल लाल किले से लेकर हर जगह बज रहा है, उस समय इन नागरिकों की जिंदगी को बचाने के लिए कोई एक शब्द नहीं बोलता, कोई सरकार एक कदम नहीं उठाती। उल्टे देश की संसद में आंकड़ों में फंसा दिया जाता है इन मौतों को। सरकार एक के बाद एक झूठ बोलती रहती है संसद में, यह बताने की कोशिश करती है कि मैला प्रथा का मामला हो या सीवर सेप्टिक टैंक में मौतों, हत्याओं का मामला हो, वे सब बहुत कम हैं, यानी आंकड़े कम दिखाने की कोशिश में लगी रहती है सरकार। लेकिन आंकड़े कम भी हैं तो भी ये जो मारे जा रहे हैं ये तो हमारे अपने भारतीय हैं। अब आप सोचिए, जो संख्या है वह तकरीबन 2000 के करीब लोगों की संख्या है जिनके आंकड़े गाहे बगाहे संसद तक पहुंचते रहे हैं। क्या अभी जो हम जिन आंकड़ों की बात कर रहे हैं, इतने लोग इस साल सीमा पर मरे हैं जिन जवानों की हम बात करते हैं? नहीं।
इसी के साथ साथ जो बहुत अहम सवाल आज के इस कार्यक्रम में हम उठाने वाले हैं वह यह कि सीवर और Septic Tank में जो हत्याएं हो रही हैं, जो मौतें हो रही हैं, यह देश के कानून के खिलाफ हैं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ हैं, क्योंकि दोनों ने ही साफ साफ शब्दों में कहा है कि किसी भी इंसान को सीवर और Septic Tank में नहीं उतारा जाना चाहिए। उतारा जाना अपराध है, चाहे 2013 का कानून हो या 2014 में जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया उसके हिसाब से। लेकिन ये लागू नहीं है और इन्हें लागू करने की किसी भी सरकार की कोई मंशा नहीं है। ऐसे में जब भारतीय नागरिक सीवर और Septic Tank में उतरता है, हमारे आपके समाज की गंदगी को साफ करने के लिए उसे मजबूर किया जाता है, तब बहुत साफ है कि सीवर के अंदर मौत उनका इंतजार कर रही होती है। यह छुपा हुआ तथ्य नहीं है कि सीवर के अंदर, Septic Tank के अंदर मल मूत्र इकट्ठा होने से जानलेवा गैस मीथेन पैदा होती है और मीथेन कुछ सेकंडों में जान ले लेती है। इसीलिए हम इन्हें हत्याएं कहते हैं। सवाल यह है कि सीवर और Septic Tank में जो मौत है उसके खिलाफ कौन लोग हैं जो सवाल उठा रहे हैं। दुख की बात है कि भारतीय लोकतंत्र में जो समाज इस काम को कर रहा है या जो संगठन इस समाज से जुड़े हुए हैं, सिर्फ वही इस पर सवाल उठाते हैं और उन्होंने ही 75 साल का जो जश्न है उस पर सवाल उठाते हुए एक अभियान शुरू किया है देश भर में, StopKillingUs. 11 मई को दिल्ली से शुरू हुआ यह अभियान 100 दिन पूरे कर चुका है और अभी भी चल रहा है। 17-18 राज्यों में, अलग-अलग सड़कों पे, अलग-अलग जिलों में, अलग-अलग शहरों में इस समाज से जुड़े हुए लोग और उनसे हमदर्दी रखने वाले लोग उतरकर सिर्फ एक ही मांग कर रहे हैं कि सरकारें इन हत्याओं पर तुरंत रोक लगाए। अब विडंबना देखिए कि 11 मई से शुरू हुए इस अभियान के दौरान इस 3 अगस्त तक देश में 20 लोग सीवर और Septic Tank में मारे जाते हैं। और एक और बात जो बहुत ज़रूरी है, जिसका संज्ञान कम से कम तमिलनाडु में तमिलनाडु हाई कोर्ट ने लिया कि तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में जब StopKillingUs यात्रा निकल रही थी, उस समय हाई कोर्ट के ठीक सामने नागरिकों को सीवर में उतारा जा रहा था। लोगों ने सवाल उठाया, हंगामा किया, गुस्सा किया और हाई कोर्ट ने तुरंत हस्तक्षेप करते हुए इसे तुरंत रोकने की मांग की। ये जो 100 दिन का पूरा अभियान चला है, जो आप ये नक्शे में दिखाई दे रहा है कि किन-किन जगहों तक ये हो चुका है, इस पर हमने बातचीत की सफाई कर्मचारी आंदोलन के नेता Bezwada Wilson से। आइए सुनते हैं विल्सन किस तरह से इस अभियान को लोकतंत्र के संकट के साथ जोड़कर देख रहे हैं।
हमें मारना बंद करो। ये तो सिंपल है और स्पष्ट भी है। इस पे बहुत हम लोग जाके ये एक्सप्लेन करके किसी का बताना कोई ज़रूरी नहीं है। सो क्यों हम लोग ने ये बताने के ये पचहत्तर साल आज़ादी के बाद अगर आज भी ये देश का इंसान, ये देश का नागरिक कोई भी एक गटर का अंदर, Sewer इसका अंदर घुसा के वहां से साफ करने के व्यवस्था क्यों रखा सरकार? ये व्यवस्था रखा अभी तक, यही सिस्टम अभी तक चालू है, इसी वजह से वो लोग ने मर रहा है। ये तो कोई का इंसान का गटर का अंदर घुस के वहां जान छोड़ना किसी का कुछ नहीं होते, ये सबका जानते हैं, ये बताना भी जरूरी नहीं। फिर भी सारे मालूम है सरकार का कितने लोग अभी तक वो मार डाला, वो संख्या पूछे तो भी संख्या नहीं बताते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया 2014 पे, अभी तक कितने साल हो गया, इतने साल होने के बाद 8 साल के बाद अभी सरकार ने उनका खुद आंकड़ा कलेक्ट करने के काम अभी तक नहीं किया। हम कोई डेटा देंगे, वो डेटा से वो काउंटर करना तैयार हो जाते, इतने लोग तो नहीं मरा, मतलब वो मंत्री कितने नंबर बता रहे हैं, इतने लोग मर जाए तो ठीक है क्या? सर ये मामला इधर संख्या कितने हैं ये नहीं है, हमने मारने के आपका कौन अधिकार दिया, जीने के हमारा का अधिकार ने संविधान ने दिया, ये अधिकार आप खींच के हमारा का मार डाल रहा है, ये कौन बंद करेगा? इसका जवाब ये प्रधानमंत्री देना, सारे मुख्यमंत्री सारे देना पड़ते हैं। मैं कल भी प्रधानमंत्री का भाषण पूरा सुना और इस पे भी लग रहा है वो ये देश पे प्रधानमंत्री इस पे कोई ध्यान रखने वाला नहीं है। क्यों है? तो उनका ये बड़ा मुद्दा नहीं है, उनका मुद्दा अलग अलग है। ये समाज है, इतने समाज हैं, ये समाज का चीज कुछ भी होते हैं, उनका कुछ मुद्दा होते हैं, इसका सारे राजनीतिक पार्टियां वो बहुत इंपॉर्टेंट जैसा लेना पड़ते हैं। क्यों तो वो खुद जाके पार्लियामेंट पे नहीं बोल सकते। सारे जाति लोग हैं, ये देश है जाति से विभाजित देश है, इसका छुपा के आपने राजनीति कोई भी नहीं खेल सकते। सबका जानते हैं कौन सी जात लोग पार्लियामेंट पे ज्यादा से ज्यादा बैठते हैं। ये वो पिछले पर्टिकुलरली safai karamchari का समुदाय का लोग है, वहां तो इतने आवाज उठाना बहुत मुश्किल है। मतलब कोई राजनीतिक पार्टी है, सबसे पहले जिम्मेदारी पड़ेगा सत्ता पे कौन बैठा, वो पार्टी का, वो प्रधानमंत्री का, एक ध्यान से सुनना पड़ते हैं। इतने लोग महिला बाहर आके मेरा पति का सबका हमने ऐसा इधर गटर का अंदर उनका जान निकाल गया, हमने देखा, इसका विटनेस करके बाहर आके बता रहे हैं यही स्थिति दूसरा का किसी का नहीं होना। वो कुछ नहीं बोल रहा है। आप अभी मेरा पति का जीवन चले गया, वापस लौटो, प्रधानमंत्री नहीं बोल रहा है। आपका नागरिक का और आगे कालों पे किसी का ये दुर्बल स्थिति पे कोई नहीं मारना। एक संदेश कौन देगा? कोई ये देश पे बड़ा नेता दे रहा है, प्रधानमंत्री दे रहा है, राष्ट्रपति दे रहा है, कोई भाषण सुनो, ये भाषण कौन दे रहा है? सफाई कर्मचारी महिला दे रहा है आज का स्थिति पे देश पे। 75 साल के बाद वो बाहर आके ऐसा मार डालना सही नहीं है, इसका बंद करो। क्या इससे सुनने के कोई इतने बड़ा आंदोलन चाहिए? 100 दिन सड़क पे आना चाहिए? एक महिला एक बार बाहर आके बताएँगे, नहीं सुन सकते, इतने व्यवस्था नहीं है। नहीं है तो इसका हम लोग लोकतंत्र नहीं मान सकते।
दोस्तों, इसी मुद्दे पर, इसी अभियान पे हमने बात की Deepthi Sukumar से, जो सफाई कर्मचारी आंदोलन की नेता हैं, तमिलनाडु चेन्नई में रहती हैं, और उनसे जानने की कोशिश की कि आखिर क्या वजह है कि दक्षिण भारत में इसे लेकर संवेदना ज़्यादा है, इसे लेकर जो लीगल प्रोसेस कम से कम चल रहा है, सरकारों पे जो दबाव बन रहा है, जो मुआवजे की बात है, वह ज़्यादा कारगर है उत्तर भारत की तुलना में।
So we started this campaign in uh, Chennai on the 16th of this month. And uh, not 16th, I'm sorry, on the 13th of this month, 13th of August, we started this campaign. And it has been going on. In fact, it was the last day of the campaign that we were having in, uh, in a place called Aminjikarai in Chennai. So as we were going to that place, we received a phone call from our advocate. We have filed a PIL in the High Court, in Chennai High Court, in Madras High Court. This has been filed about almost six years ago, and the court is, and the, and the, and the case is still ongoing. So in fact, there was a hearing scheduled even last month, which got adjourned to this month. And at that time, our advocate called us while we were on the way to Aminjikarai, saying that just outside the High Court, right then, as we were traveling to this campaign, there were two young men who were inside a sewer, who were cleaning out a sewer and were fully immersed. And we also, I mean, we also
मतलब हाई कोर्ट के ठीक सामने ही दो लोग सीवर के अंदर उतरे हुए थे, पूरे गड्ढे अंदर सीवर के अंदर थे।
just outside the main gate of the High Court, just opposite the main gate. So there is no way that anybody can miss that site, even as they're walking up, uh, you know, uh, on, the, um, on that road, or even entering the court premises also, you cannot miss that site. So he called us and we were in Aminjikarai. We were going to Aminjikarai. Aminjikarai is a different uh, part of the city.
And he said, right now there is this thing happening in the in front of the Madras High Court. So then we were having a discussion. Then immediately Safai Karmachari Andolan team has rushed to the spot there. And those two men, we have taken the details, have collected all the contact details. And in the meantime, our advocate also, he immediately went to the Chief Justice and he asked, and he, and he informed the Chief Justice. He made a complaint to the Chief Justice saying that this is happening. And our case also is the same thing, to prevent the entry of human beings into sewer lines and manholes and septic tanks. So this kind of, you know, the Chief Justice also was take, was quite shocked that, you know, there is so much of this absolute contempt of court and contempt of humanity, everything. So he was very shocked, and immediately he passed an order that they must stop the work immediately. And he was very angry. So he has now, I think, given the, and he wanted to have the hearing on Thursday, immediately the next day after we saw this, uh, you know, the hearing that has been, that is being adjourned. So then I think the Attorney General, that is the AAG of Tamil Nadu state, they are not prepared already. So they have said they are not prepared already. So we want some more time to respond, because I think the Chief Justice came down very heavily on them and said, you need to give us some answer why this kind of uh, thing is continuing when the case is still going on. You are giving the responses, but this on the one side it is still going. So what, what is the meaning of this? So now they've asked for date till Monday. So we are having the hearing on Monday. So now I think Monday we need to go and uh, find out. Even in this campaign also, when we have been having this campaign for StopKillingUs, in all of these uh, seven places, locations in uh, Chennai, where we have done this campaign, the community is the one who has organized the entire thing, because the community is really fed up. For them, you know, they are saying enough is enough. Because in Tamil Nadu, if you see, though the deaths are going on, the deaths are coming, people are still entering into septic tanks. And even though there is this, uh, the, the, there is the kind of uh, scenario where there is machinery, and they are saying that they have spent so much of, uh, you know, uh, money on buying the machinery and mechanization.
Money and everything.
But it is why people are still dying, and we don't see that happening anywhere. You know, machines that are really cleaning out this kind of uh, the sewerage and so to do sewage, sewerage work. Uh, so the people are also fed up, and they've been asking for uh, some, you know, some, some uh, immediate action from the government to take steps to stop this immediately.
एक बात जो बहुत साफ है, जिसे ये अभियान भी बहुत साफ-साफ शब्दों में अपने नारों में देश भर में गुंजा रहा है, वह यह कि Dalit लाइफ्स मैटर, दलितों की जिंदगी इन सरकारों के लिए वाकई कोई मायने नहीं रखती है, क्योंकि पैसे का संकट नहीं है। हम सब जानते हैं कि जो सरकारें 10 लाख करोड़ रुपए के जो बैड लोन्स हैं, जो खराब ऋण हैं, यानी जो उद्योगपतियों ने कर्ज वापस नहीं किए हैं, हमारे आपके पैसे लेकर भाग गए हैं, उन्हें जब वो माफ कर देती है, उनके लिए जब सरकारें रेवड़ी बांटती है, तब उसे परेशानी नहीं होती। लेकिन सीवर और सेप्टिक टैंक में सफाई के लिए कोई इनिशिएटिव, कोई ठोस कदम नहीं उठाती। इसकी वजह है कि जो जाति की मनुवादी गंदगी है वो हमने देखा कि किस तरह से मटके में फूटती है और इंद्र मेघवाल जैसे होनहार छोटे बच्चे की मौत होती है। सवाल बहुत सीधा है कि सीवर और सेप्टिक टैंक में हत्याओं को रोकने का ये जो अभियान चल रहा है, StopKillingUs, दरअसल यह दो तीन बहुत अहम काम कर रहा है। सबसे पहला तो यह कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जो सपना था, भारत को जाति मुक्त बनाना, छुआछूत मुक्त बनाना, उसे आगे बढ़ा रहा है, भारत के संघर्ष को जिंदा कर रहा है और आर्टिकल 21 यानी जीने का अधिकार जो हमारा देश का कॉन्स्टिट्यूशन संविधान देता है, उस पर दावेदारी कर रहा है और बता रहा है कि संघर्ष करना क्यों और कितना ज़रूरी है लोकतंत्र को जिंदा रखने के लिए। शुक्रिया।